इस A के बाद हम exercise B करेंगे exercise B देखिए आप अपनी बुक में complete these items तो सबसे पहले write a digit in each box ठीक है जो box दिये में उनमें आपने ये digit लिख लेना है 28189 28189 आप सब write down कर लेए हैं number exercise B के portion 1 में आपने ये दिखा है ठीक है write a write the digits above as a number that is in standard form जो ये number हमारे पास है न इसे आप हमें standard form में करना है ठीक है standard form 28189 unit 10, 100, 1000 10,000 28,189 तो ये हमारे पास कौन सी form है standard form standard form के बाद हमने portion 3 पे आना है ठीक है write the number above in expanded form expanded form में हमें कौन से number को करना है ये ही number इसी number को हमने आप expanded form में करना है ठीक है तो 2, 0, 20 unit 10, 100, 1000 अब 8 unit 10, 100,000 sorry यहाँ प्लस आएगा क्योंके expanded form में expanded form में plus आता है मेशाँ और numbers को हम तोड़ देते है तो 20 8,000 plus 1 100 plus 80 80 plus 9 तो यह आप लोगों की समझ में आ गया है exercise A और exercise B यह काम आपने अपनी copy में करना है 1, 2, 3 question इसके मेंने solve करवा दिये है 4, 5 आपने खुद book में करना है उसके बाद copy में करना है ठीक है exercise A, exercise B आपने अपनी copy में लिखनी है कोई भी मुश्किल, कोई भी मसला हो आपने मुझसे पूछना है बार बार ठीके, अलाँ आफिस